नमस्ते दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग ABB का PSTX softstarter का सेटिंग के बारे में देखेंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोग देखे थे उसका बैकअप कैसे रिस्टोर करना है, तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से सेटिंग करना है। आप जब ऑन करते हैं PSTX का softstarter को तो इसी तरह का डिस्प्ले आपको दिखाई देता है। तो यहाँ पे पूछता है आपको कुछ चेंजेस करना है कि नहीं, अगर नहीं करना है तो एग्जिट कर सकते हैं। अगर आप देख सकते हैं पांच स्क्रीन यहाँ पे मांग रहा है आपको देखने के लिए कि आपको चाहते हैं एडिट करने के लिए, तो आप एडिट करके उसका पहले लैंग्वेज सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर ये वाला सही है तो आरो मार्क मार के दूसरा सेकंड में आ जाएंगे। तो यहाँ पे डेट एंड टाइम का ऑप्शन दिया हुआ है, आप चाहेंगे तो एग्जिट कर सकते हैं, नहीं तो उसको एडिट भी कर सकते हैं। डेट टाइम वगैरह आज का जितना है उतना डाल सकते हैं उसको, जो कि आपको इजी होगा फॉल्ट वगैरह देखने के लिए कब आया था फॉल्ट। तो उसके बाद मांगता है मोटर का full current, full load current, मतलब ये जो नेम प्लेट में लिखा हुआ रहता है मोटर का फुल लोड करंट, वही आपको यहाँ पे डालना है। मान लो मेरा 103 है तो यहाँ पे आरो मार्क को मैं दबा के उसको नंबर है, नंबर को सिलेक्ट करके ऊपर नीचे कर सके उसको एडजस्टमेंट कर सकता हूँ, जितना चाहिए उतना करके। अगर 96 चाहिए तो सेव कर सकता हूँ, 106 चाहिए तो सेव कर सकता हूँ। इसी तरह से इसको सेव कर सकते हैं। तो उसके बाद देखिए तीन नंबर आ गया, यहाँ पे पाँच नंबर और भी है। देखिए यहाँ पे लिखा है और कुछ बेसिक स्टार्टअप जो है आपको हर बार पावर ऑन ऑफ के बाद चाहिए कि नहीं, ये एक बार ही चाहिए होता है फास्ट में, लेकिन उसके बाद सेटिंग कर देने के बाद ये ज़रूरत नहीं रहता है। तो इसको एडिट करके इसको नो कर दीजिए हमेशा, क्योंकि ये नहीं तो ये बार बार जितने बार आप पावर ऑन ऑफ करेंगे तो इतने बार ये मांगेगा आपको। तो उसको आपको यहाँ पे एडिट करके नो कर देने से ये एक बार में हो जाएगा, तो बार बार ये आपको मांगेगा नहीं कि setup करने के लिए। तो उसके बाद देखिए चार नंबर हो गया, उसके बाद पाँच नंबर करेंगे तो लिख रहा है कि आपका setup कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे डन क्लिक कर देना है। कर देने से देखिए आपका मेन पेज जो है ये मेन पेज पे आ गया। सेटिंग सिर्फ हमारा मोटर का करंट डाला हुआ है, याद रखिए, और कुछ इसमें डाला नहीं है। यहाँ पे लोकल रिमोट का स्विच है, लोकल रिमोट स्विच दबाने से ऊपर देखिए लेफ्ट साइड कॉर्नर में लोकल दिखा रहा है। तो यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप भी कर सकते हैं इसको लोकल में। लोकल मोड में अगर यहाँ से चलाना है डिस्प्ले से तो यहाँ से स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं। तो देखिए अभी आपको लोकल मोड में चला के दिखाते हैं यहाँ से। तो यहाँ, यहाँ पे जो मोटर का करंट तो ऑलरेडी डाल चुके हैं, तो स्टार्ट बटन दबाने से सारे जीरो है जो अभी देखिए स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। देखिए अभी स्टार्ट हो गया। तो आप देख सकते हैं मोटर का जो वोल्टेज है वो परसेंटेज में बढ़ रहा है, मतलब यानी कि हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट वोल्टेज नहीं जा रहा है और रैंप में बढ़ रहा है, क्योंकि उसका जो सेटिंग है अभी सेटिंग डाला हुआ है ऑलरेडी रैम्प टाइम दस सेकंड तो डिफ़ॉल्ट है, तो इसलिए वो दस सेकंड तक लगा हंड्रेड परसेंट वोल्टेज जाने के लिए। तो उसका सेटिंग भी हम आपको आगे दिखाएंगे। तो अभी देखिए इतना पावर ले रहा है, करंट अभी इतना ले रहा है, तो अभी इसको स्टॉप कर देंगे तो यहाँ से स्टॉप भी हो जाएगा बड़े आसानी से। तो यहाँ से अगर चलाना है तो आपको यहाँ से लोकल करके चलाना है। लोकल अभी मेरा रैम्प जीरो था तो रैम्प डाउन का, तो ये रैम्प डाउन नहीं हुआ, डायरेक्ट स्टॉप हो गया, को स्टॉप हो गया।
तो इसी तरह से आप इसको लोकल में लेके लोकल रिमोट सिलेक्ट करके यहाँ से ऑन ऑफ भी कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो उसके बाद देखते हैं उसका सेटिंग क्या क्या और करना पड़ता है, आपको ज़रूरत पड़ सकता है। तो softstarter का जो डिज़ाइन है वो राइट साइड में जो दिखा रहा है इसी तरह का दिखता है। तो यहाँ पे मेनू दबा के मेनू के अंदर पैरामीटर्स में बहुत सारे सेटिंग है। तो हमारा यहाँ पे मोटर का जॉग के लिए दिया हुआ है, बैकअप हैंडलिंग के लिए दिया हुआ है, जहाँ पे बैकअप रिस्टोर वगैरह कर सकते हैं। ये वीडियो हमने बनाया हुआ है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बैकअप कैसे लेते हैं पूरा फुल वीडियो में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रिएट बैकअप का ऑप्शन भी है, क्रिएट बैकअप करने से बैकअप आपका आ जाता है और लास्ट वाला बैकअप जो है ये इसी डेट का दिखाता रहता है। तो इसको अगर रिस्टोर भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट टू softstarter लिखा है, मतलब कर देने से ये रिस्टोर हो जाएगा। तो अभी कभी कुछ ज़रूरत पड़ा तो आप बैकअप लेके उसको रिस्टोर भी कर सकते हैं। तो इसी तरह से और बैक करके देखते हैं और क्या ऑप्शन दिया हुआ है इसमें। तो सिस्टम इन्फो दिया हुआ है, उसका मतलब सिस्टम क्या है, इसका सेटिंग में उसका रीसेट टू डिफ़ॉल्ट है। तो पैरामीटर्स में हमको कुछ सेट करना पड़ता है, कुछ प्रोटेक्शन वगैरह सारे तो डिफ़ॉल्ट रहता है, लेकिन कुछ कुछ प्रोटेक्शन जो है उसको सेटिंग करना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि मोटर का रेटेड करंट जो लिखा हुआ है वो तो हमने पहले से डाल चुके हैं। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि मोटर का नेम प्लेट डाटा से मिल जाएगा आपको। मोटर का एफएलसी, मोटर का एफएलसी आप यहाँ से, वहाँ से जो बेसिक स्टार्टअप में स्टार्टिंग में डाले थे वहाँ से डाल सकते हैं, नहीं तो यहाँ से भी उसको एडिट कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ा तो। तो उसके बाद आप देख सकते हैं स्टार्ट एंड स्टॉप का ऑप्शन दिया हुआ है, मतलब ये स्टार्ट कैसे होगा, स्टॉप कैसे होगा। तो यहाँ पे जो स्टार्ट मोड दिया है ये वोल्टेज रैंप दिया है, मतलब जो वोल्टेज हंड्रेड परसेंट जाता है मोटर को वो रैंप में बढ़ बढ़ के जाएगा। तो यहाँ पे दिया हुआ है start ramp initial level thirty percent दिया हुआ है। तो यहाँ पे और भी कुछ ऑप्शन है, टॉर्क रैंप है, फुल वोल्टेज रैंप है, फुल वोल्टेज स्टार्ट है। तो यहाँ पे हम लोग अगर वोल्टेज रैंप रखेंगे तो वोल्टेज नॉर्मली रैंप से बढ़ते हुए जाएगा और मोटर का करंट भी जो स्टार्टिंग करंट है वो डायरेक्ट हाई नहीं लेगा। तो यहाँ पे स्टॉप मोड हमेशा नो रैंप रखा जाता है, क्योंकि कभी-कभी लोड के हिसाब से रखा जाता है इसको, कभी-कभी ट्रिप होता है तो उसको नो रैंप रख देते हैं स्टॉप मोड को। वोल्टेज रैंप भी रख सकते हैं इसको या फिर टॉर्क रैंप पे रख सकते हैं, ये डिपेंड करता है लोड के ऊपर। तो हमेशा नॉर्मली नो रैंप रहता है स्टॉप का। तो यहाँ पे स्टार्ट रैंप इनिशियल लेवल जो दिया हुआ है थर्टी परसेंट से वोल्टेज शुरू होता है हमारा। तो जब मतलब स्टार्ट करेंगे तो थर्टी परसेंट वोल्टेज स्टार्टिंग में हमारा जाएगा, उसके बाद यहाँ से रैंप शुरू होगा हंड्रेड परसेंट वोल्टेज तक। तो यहाँ पे उसका सेटिंग दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है ramp time, start ramp time मतलब रैंप अप टाइम जो रहता है वो दस सेकंड डाला हुआ है यहाँ पे। तो मतलब जो हंड्रेड परसेंट वोल्टेज जो जाएगा थर्टी से हंड्रेड वो दस सेकंड के अंदर उसको जाएगा, तो उतना टाइम में रैंप करेगा। तो यहाँ पे स्टॉप रैंप टाइम दिया हुआ है जो कि अभी को तो वहाँ पे नो रैंप कर दिया तो कोई काम का नहीं। तो उसके बाद ये इतना सा ही सेटिंग रहता है हमारा वोल्टेज स्टार्ट स्टॉप का रैंप करने के लिए। तो यहाँ से अब आप करेंगे तो स्टार्ट स्टॉप का रैंप वगैरह करा सकते हैं। उसके बाद आप जाते हैं नीचे बैक जाके, उसका देखेंगे और क्या क्या सेटिंग है। उसके बाद लिमिट सेटिंग है, लिमिट भी आप डाल सकते हैं अगर कुछ ज़रूरत है आपको, जैसे करंट लिमिट वगैरह। जैसे हमारा नॉर्मल ड्यूअल स्टार्टर में करंट ज़्यादा लेता है तो उसका छः सात गुना करंट अगर लेता है स्टार्टिंग में तो उसको आप यहाँ पे डाल सकते हैं करंट लिमिट लेवल, जो कि हमारा अभी चार है, मतलब फोर इंटू एक्स आई मतलब जो हम डाले हैं उसका चार गुना। तो यहाँ पे आप छः गुना सात गुना भी कर सकते हैं, अगर ट्रिप हो रहा है स्टार्टिंग में तो उसको थोड़ा बढ़ा सकते हैं। आपके लोड पे चलाने के टाइम पे आपको पता चलेगा कितना बढ़ाना है, कितने पे ट्रिप कर रहा है या कितने पे सही चल रहा है। तो इसी तरह से लिमिट भी कर सकते हैं। किक स्टार्ट जो रहता है हमारा स्टार्टिंग में एक बूस्ट वोल्टेज देके स्टार्ट करने के लिए रहता है, मतलब ये कुछ मिली सेकंड के लिए फुल वोल्टेज जाएगा, उसके बाद फिर रैंप करके जाएगा वोल्टेज, मतलब ये डायरेक्ट मोटर को थोड़ा सा घुमा के ज़बरदस्ती उसके बाद फिर रैंप में लेके जाएगा। तो इसमें किक स्टार्ट बोलते हैं उसको, इसको ऑन करके उसका वोल्टेज जो दिया हुआ है लेवल लेवल सेवेंटी परसेंट दिया हुआ है, मतलब सेवेंटी परसेंट वोल्टेज इसको जाएगा स्टार्टिंग में, तो कुछ मिली सेकंड के लिए। तो उसी के बाद हमारा नीचे नीचे जाएंगे तो इंटरनल आईओ एक्सटर्नल आईओ मिलेगा आपको। एक्सटर्नल आईओ जो है आपको अगर कुछ आईओ बढ़ा के एक्सटर्नल कार्ड लगा के अगर यूज़ कर रहे हैं डी I D O जैसा, तो उसका सेटिंग आपको एक्सटर्नल आईओ में मिल जाएगा। अगर आपको इंटरनल आईओ में जो रिले आउटपुट हमारा कुछ इनपुट्स दिया हुआ है, चार इनपुट्स दिया हुआ है डी I जैसा, उसको भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप इंटरनल आईओ में अगर जाएंगे, जो कि स्टार्टर में अभी दिया हुआ है, यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसी जगह में जो दिया हुआ है रिले आउटपुट और डीआई वगैरह दिया हुआ है, इसको अगर यूज़ करना चाहते हैं तो आप इंटरनल आईओ में उसका सेटिंग है। ये देखिए आप देख सकते हैं आई इन जीरो जो लिखा है हमारा, ये रीसेट के लिए यूज़ करने के लिए लिखा है। इन वन और इन टू अभी खाली है क्योंकि नॉन लिखा सिलेक्ट है अभी, वहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको रिले आउटपुट कुछ चाहिए तो K four K five K six तीन रिले आउटपुट है, आप आपके मर्जी से उसको यूज़ कर सकते हैं, कब कौन सा पिकअप करेगा, जैसे हमारा ड्राइव में करते हैं। तो आप देख सकते हैं कौन सा इनपुट, यहाँ पे जो इनपुट आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो जो दो इनपुट ऐसा है यहाँ पे स्टॉप और स्टार्ट लिखा है, ये दोनों इनपुट फिक्स है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। बाकी जो तीन इनपुट है उसको आप चेंज कर सकते हैं, जैसे मेरा एक रीसेट का डाल दिया, कोई इंटरलॉक का डाल सकते हैं, कोई रन एनेबल के लिए, के लिए डाल सकते हैं, तो इसी तरह से इमरजेंसी के लिए भी डाल सकते हैं उसको। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रन का लाइट जल रहा है, यहाँ पे अभी मैंने स्टार्ट बटन दबाया तो रन का लाइट जल रहा है और रन भी हो गया। तो रिले आउटपुट आप देख सकते हैं ऊपर में दो यहाँ पे जो दिख रहा है, दो ब्लू कलर का आ गया है, ये दो इनपुट आ गया डीआई का। तो अभी हमारा चल रहा है, अभी हमारा मोटर चल रहा है अभी। तो उसका जो बगल में जो ब्लू लाइट दो है वो रिले आउटपुट दोनों भी पिकअप है अभी। देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं ये हमारा के फोर के फाइव जो है यहाँ पे नीचे के फोर रन पे है और के फाइव टॉप ऑफ द रैंप, मतलब जो रैंप होके कंप्लीट हो गया, रैंप कंप्लीट होके हंड्रेड परसेंट वोल्टेज आ गया तो ये रिले पिकअप करेगा के फोर और के फाइव। के फोर को देखिए अभी बंद कर दिया तो दोनों रिले बंद हो गया, ऊपर जो लाइट जल रहा था ब्लू कलर का वो बंद हो गया। तो इसको एक के फोर को रिले आउटपुट है उसको रन पे दिया हुआ है यहाँ पे, और के फाइव जो है टॉप ऑफ रैंप, मतलब जब रैंप कंप्लीट हो जाएगा हंड्रेड परसेंट वोल्टेज जाएगा तब पिकअप करेगा। और के सिक्स जो दिया हुआ है इवेंट ग्रुप जीरो, मतलब वो जब ट्रिप होगा तब इवेंट ग्रुप जीरो में जो जो फॉल्ट डाले होंगे सारे फॉल्ट में जो ट्रिप होगा तो ये हमारा के सिक्स वाला रिले पिकअप करेगा। तो वहाँ से आप हमारा कमांड ले सकते हैं, ट्रिप का फीडबैक ले सकते हैं, ट्रिप का इंडिकेशन ले सकते हैं। तो जैसे हमारा वीएफडी में करते हैं नॉर्मली या फिर स्टार्टर में करते हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिया हुआ है सेटिंग करने के लिए। रेडी टू स्टार्ट कर सकते हैं, रन उल्टा घूम रहा है रन रिवर्स कर सकते हैं। तो बहुत सारे सिस्टम यहाँ पे दिया हुआ है। फील्ड बस का अगर ओके है तो वहाँ पे भी कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। इतना सही आपका यूज होता है रन और ट्रिप का फीडबैक, फॉल्ट का, रन का और टॉप ऑफ द रैंप, मतलब जो हमारा रैंप ख़त्म होने के बाद जो फुल स्पीड में चल रहा है हंड्रेड परसेंट में उसका, ये तीनों का ही सिस्टम हमारा यूज़ होता है रिले आउटपुट में। आप चाहे तो कुछ और भी उसमें सेटिंग कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन उसमें दिया हुआ है। तो इवेंट ग्रुप भी आप उसमें और कुछ भी ऐड करके डाल सकते हैं। जैसे हमारा इवेंट ग्रुप जीरो में सब फॉल्ट डाल देते हैं तो इवेंट ग्रुप जीरो इधर से सिलेक्ट कर देने से जो भी फॉल्ट होगा ये रिले पिकअप करेगा के सिक्स हमारा। तो उसके बाद यही जो सिस्टम सारे है दिया हुआ है, ये हमारा रिले आउटपुट है जो कि पोटेंशियल फ्री है। हमारा यहाँ से वोल्टेज जाके घूम के जाएगा बाहर, तो वहाँ से आप फीडबैक ले सकते हैं, नहीं तो इंडिकेशन भी दे सकते हैं, पीएलसी को फीडबैक भी ले सकते हैं। तो ये कुछ दूसरा रिले लगा के दोनों काम भी एक साथ कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे इंटरनल आईओ हो गया, एक्सटर्नल आईओ भी हो गया। तो यहाँ पे जितना दिया हुआ है इंटरनल आईओ, अगर आप बाहर से एड ऑन ब्लॉक लगाते हैं तो आपको एक्सटर्नल आईओ में सेटिंग करना है। और कुछ प्रोटेक्शन लिमिट दिया हुआ है, प्रोटेक्शन लिस्ट जैसे हमारा फेज लॉस का, अंडर वोल्टेज का, अंडर करंट का, ऐसे भी कुछ दिया हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे एक प्रोटेक्शन लिस्ट वन में एक चीज़ दिया हुआ है यूएल का क्लास, ये भी इम्पोर्टेंट है, आपको सेट करना पड़ता है। कभी-कभी क्या होता है कि मोटर तुरंत स्टार्टिंग में बंद हो जाता है, ट्रिप हो जाता है, तो इसी जगह पे आपको दस या बीस आपका लोड के हिसाब से आपको क्लास सिलेक्शन करना पड़ता है। यूएल जो है इलेक्ट्रॉनिक ओवरलोड रिले बोलते हैं उसको, तो यहाँ पे नॉर्मल वाला लगा हुआ है, तो इसको क्लास जो है टेन या ट्वेंटी इसको बस सिलेक्ट कर देने से ये उसी हिसाब से चलता है। तो प्रोटेक्शन लिस्ट में बस इतना ही है और कुछ इतना ज़्यादा है नहीं। और उसके अंदर में आप जाके देखेंगे तो आपको मिल जाएगा एक फेज लॉस में अगर बाईपास करके चलाना चाहते हैं तो उसको भी मिल जाएगा आपको। आपको फेज लॉस कंडीशन में ट्रिप होगा कि क्या होगा, आपको वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। नो एक्शन कर देने से ट्रिप नहीं होगा अगर बाईपास अगर मान लीजिए मोटर का फेज लॉस हो गया तो। तो उसको कभी अगर मोटर नहीं रहता है तो मोटर का फेज लॉस बाईपास करके चलाता है। तो इसी तरह से आप सेटिंग उसको कर सकते हैं। लोकल रिमोट यहाँ से तो आपका स्विच दबाने से आपको लोकल रिमोट आपको दिख जाएगा ऊपर में। लोकल में है तो आप यहाँ से स्टार्ट करके देख सकते हैं। अभी देखिए स्टार्ट कर दिया तो यहाँ पे देखिए वोल्टेज अभी बढ़ रहा है धीरे धीरे रैंप के हिसाब से। थर्टी परसेंट से शुरू हुआ और हंड्रेड परसेंट में होने तक दस सेकंड के आसपास टाइम लगता है। तो यहाँ पे देखिए रिले आउटपुट दो ब्लू भी हो गया है, करंट भी ले रहा है सिक्सटी एम्पियर, एक्चुअल पावर जो दिखा रहा है थर्टी थ्री का। स्टॉप कर देने से तुरंत देखिए स्टॉप हो गया। यहाँ पे ब्लू कलर का जो था जल रहा था एलईडी इंडिकेशन वो भी चला गया रिले आउटपुट का। तो यहाँ पे इसी तरह से स्टार्ट स्टॉप आप लोकली कर सकते हैं, रिमोट में भी वही जो डीआई दिया हुआ है दोनों स्टार्टिंग वाला, स्टार्ट का स्टॉप का, स्टॉप का कंटिन्यू आएगा और स्टार्ट का आएगा तो जल चलने लगेगा हमारा मोटर, या फिर स्टॉप या स्टार्ट दोनों अगर कंटिन्यू भी आएगा तब भी चलेगा आपका मोटर, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे इंडिकेशन इसी तरह से रेडी रन सब चलता है। अगर कभी फॉल्ट होता है तो फॉल्ट का इंडिकेशन भी चलता है रेड कलर का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रिले आउटपुट दिया हुआ है वो तुरंत बंद हो जा रहा है। तो यहाँ पे रिले आउटपुट भी देख सकते हैं उसको चल रहा है कि नहीं चल रहा है, उसका स्टेटस भी देख सकते हैं। और जो टॉप ऑफ रैंप वाला हमारा यहाँ पे सेटिंग हुआ है, देखिए ये अभी तक पिकअप नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ है। जब हंड्रेड परसेंट वोल्टेज आ जाएगा देखिए आप यहाँ से वो रिले पिकअप हो गया। अभी हंड्रेड यहाँ पे जब आ गया तो अभी ये top of the ramp selection हुआ है तो यहाँ पे वो भी पिकअप हो गया। तो इसी तरह से आपको जो रिले आउटपुट है और इनपुट है आप सब कुछ यहाँ पे सेट कर सकते हैं बड़ी आसानी से। यही बस रहता है ABB का जो PSTX softstarter है उसी को सेटिंग करना। देखिए अभी एक फॉल्ट आया है तो फॉल्ट अभी इंडिकेशन चल रहा है, रन का इंडिकेशन चला गया और हमारा स्टार्टर में रेड कलर चल रहा है यहाँ पे और हमारा डिस्प्ले में भी रेड कलर का फॉल्ट दिखा रहा है और रन का चला गया है, रेडी भी ब्लिंक कर रहा है। तो आप देख सकते हैं इसका फॉल्ट किस तरह से उसको देखेंगे। चलिए देखते हैं आपको यहाँ पे ऑप्शन में जाके जो मेन मेनू में जाके आप देख सकते हैं अंदर में एक जगह इवेंट लॉग में आप देख सकते हैं कि फॉल्ट कब आया था। यहाँ पे फॉल्ट वार्निंग सब दिया हुआ है। फॉल्ट आया था हमारा फेज लॉस आया था तेरह बजकर दो मिनट में। तो यहाँ पे टाइम देख सकते हैं, नीचे डेट भी देख सकते हैं। तो इसको और, और यहाँ पे सेटिंग रीसेट करने के लिए कुछ ऑप्शन दिया नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे लिख सकता है फेज लॉस, उसका तीन सौ नंबर हेक्स।
तो उसको आप देख सकते हैं फॉल्ट का इंडिकेशन अभी भी चल रहा है। तो उसको अगर आपको रीसेट करना है तो रीसेट आप रिमोट में कर सकते हैं, कोई डीआई को देके, जैसे डी आई वन में दिया हुआ था डी आई ज़ीरो में। तो इसी तरह से आपको अगर रीसेट करना है डिस्प्ले से तो आप ऑप्शन में जाके आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एक्टिव फॉल्ट और प्रोटेक्शन। तो यहाँ पे आप जाएंगे तो आपको दिखेगा फेज लॉस और फॉल्ट कोड भी दिख रहा है आपको। तो यहाँ से आप उसको फिर से दिखा देता हूँ किस तरह से जाना है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रॉस मार्क लिखा है, यहाँ पे फॉल्ट का इंडिकेशन चल रहा है। तो यहाँ पे मार्क एक्टिव और फॉल्ट में जाना है ऊपर वाला में। इसके बाद सिलेक्ट करके फेज लॉस फॉल्ट दिखा रहा है, यहाँ पे F G zero three double zero fault code दिखा रहा है। इसको रीसेट करेंगे तब जाके देखिए यहाँ पे डिस्प्ले में और स्टार्टर में दोनों जगह से रीसेट हो चुका है। जो फॉल्ट का इंडिकेशन चल रहा था वो चला गया है। तो अभी इसी तरह अभी चलाएंगे तो ये चलेगा। तो फॉल्ट का रीसेट का आप डीआई से कर सकते हैं रिमोट में, नहीं तो ऑप्शन में जाके नीचे में जो दिया हुआ है एक्टिव वार्निंग फॉल्ट में जाके वहाँ से भी कर सकते हैं।